Hey guys, IREL India Limited की तरफ से एक बहुत बड़ी वैकेंसी न्यूज आई है। इस वीडियो में हम कंप्लीट डिटेल्स बात करेंगे कि कैसे आप अप्लाई करेंगे, किस किस क्वालिफिकेशन का कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं और क्या एज लिमिट है और कुछ एज रिलैक्सेशन है क्या, कुछ पैसा आप चार्जेस या फी लगता है क्या। आप डिटेल्स, हम डिटेल्स पूरा ए टू जेड बात करेंगे। अगर आप इस वीडियो को लास्ट तक देखते हो तो पूरा आपको समझ में आ जाएगा और अगर आप स्किप करते हो तो ये गलती आपका होगा, मेरा नहीं। तो चलिए फिर और एक बात बता दूं, ये न्यूज़, ये Recruitment न्यूज़ सिर्फ एंड सिर्फ आपको Friends Route यूट्यूब चैनल में ही देखने को मिलेगा। आ, हो सकता है इसके बाद और कोई अपलोड कर सकता है, बट फर्स्ट आपको Friends Route यूट्यूब चैनल में ही देखने को मिल जाएगा। ऐसे आप हर तरह का न्यूज़, हर तरह का Recruitment न्यूज़ पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साइड में जो बेल आइकन है ऑल में रखें, ताकि हम जो भी नेक्स्ट वीडियो जॉब के रिगार्डिंग वीडियो अपलोड करेंगे आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो फिर चलिए हम पहले जॉब के बारे में देखते हैं। इस जॉब के इस वेबसाइट को पहले सर्च कर लेना क्रोम ब्राउजर पे IREL.co.in। Okay, इसे सर्च करने के बाद हम पूरा लास्ट में जाएंगे, पूरा लास्ट में जाएंगे। यहाँ पे आप देख सकते हो इस फुटर सेक्शन में होगा कैरियर। ओके, कैरियर्स में जाना है आपको, राइट। ओ सॉरी, मेरा इंटरनेट बंद हो गया है, हाँ माफ़ करना। तो फिर यहाँ पे हम कैरियर्स में आ गए। ओके, कैरियर्स के आने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हो एंगेजमेंट, ये जो सेकेंड वाला engagement of apprentice for OSCOM, ये वाला। ओके, डिटेल नोटिफिकेशन आपको ये वाला डाउनलोड करना है। मैंने ऑलरेडी डाउनलोड करके रखा है तो इसीलिए ऐसे आ रहा है, तो मैं बस इसे ओपन कर लेता हूँ क्लिक करके। ओके, चलिए ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन ओपन हो गया। यहाँ पे आप देख सकते हो IREL India Limited. Okay, और यहाँ पे हम जितना कम टाइम में होगा, जितना शॉर्ट टाइम में होगा, आप हम आपको डिटेल्स बता देंगे, आपका ज़्यादा टाइम नहीं लेंगे हम। ओके, यहाँ पे लैब असिस्टेंट का फर्स्ट डेजिग्नेशन हम देखते हैं, lab assistant chemical. Okay, chemical plant में, और इसके लिए क्या चाहिए, बीएससी केमिस्ट्री। आप केमिस्ट्री में, राइट, केमिस्ट्री में बीएससी ऑनर्स किए हो या फिर किसी आईटीआई लैब लैब में असिस्टेंट का काम किए हो तो फिर आप अप्लाई कर सकते हो, या फिर कोई केमिकल प्लांट में कुछ एक्सपीरियंस है, कहीं पे काम किए हो तो फिर आप अप्लाई कर सकते हो, या फिर बीएससी में केमिस्ट्री ऑनर्स फ्रेशर हो तो भी, भी आप अप्लाई कर सकते हो। और यहाँ पे टोटल चार वैकेंसी है। ओके, टोटल चार वैकेंसी है। उसके बाद आता है एग्जीक्यूटिव एचआर, राइट, एग्जीक्यूटिव एचआर, जिसके लिए क्वालिफिकेशन क्या चाहिए, एमबीए चाहिए, ओके, और एमए चाहिए, राइट। और आप किसी सेम किसी इक्विवेलेंट क्वालिफिकेशंस किए हो, सेम अल्टरनेटिव कुछ कोर्सेज किए हो तो फिर आप अप्लाई कर सकते हो। और इसके लिए एक ही वैकेंसी है, ज़्यादा नहीं है, ओनली एक ही वैकेंसी है, राइट। उसके बाद आता है executive computer science, right, computer science के लिए, और इसके लिए एमसीए तीन थ्री फुल ईयर कोर्स किए हो तभी जाके आप अप्लाई कर सकते हो। एमसीए का तीन, तीन साल आप टोटल कोर्स फुलफिल किए हो तो भी आप अप्लाई कर सकते हो। और टोटल एक ही वैकेंसी है यहाँ पे। और executive finance, okay, executive finance के लिए C A, I C W A, M F C और एम बी ए किए हो। एम बी ए किस डिपार्टमेंट में? फाइनेंस और अकाउंट्स डिपार्टमेंट में किए हो तभी जाके आप अप्लाई कर सकते हो। ओके, और उसके लिए दो वैकेंसी है। उसके बाद हम देखते हैं ग्रेजुएट अप्रेंटिस के लिए। ग्रेजुएट अप्रेंटिस मैकेनिकल है, इलेक्ट्रिकल है। मैकेनिकल के लिए बी या बी टेक मैकेनिकल चाहिए, टोटल सिक्स वैकेंसी है। एंड इलेक्ट्रिकल के लिए B and B tech, okay, B and B tech electrical और इलेक्ट्रॉनिक्स डिपार्टमेंट से होगा तभी जाके होगा, और एट वैकेंसी है टोटल, राइट। उसके बाद आता है सिविल। सिविल के लिए वैसे ही बी और बी टेक सिविल, और उसके लिए कितना वैकेंसी है? टोटल दो वैकेंसी है। और यहाँ पे आ गया केमिकल। केमिकल के लिए सेम बी और बी टेक, ओके, और टोटल सिक्स वैकेंसी है। ओके, उसके बाद हम देखेंगे टेक्निकल अप्रेंटिस। टेक्निकल अप्रेंटिस हो गया मैकेनिकल, जो डिप्लोमा के लिए diploma in mechanical engineer, okay, diploma किए हो आप मैकेनिकल पे तो फिर आप अप्लाई कर सकते हो, और टोटल सिक्स वैकेंसी है। ओके, उसके बाद आता है इलेक्ट्रिकल। इलेक्ट्रिकल वैसे आप डिप्लोमा किए हो इलेक्ट्रिकल के ऊपर और इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियर के ऊपर तो फिर आप अप्लाई कर सकते हो, टोटल चार वैकेंसी है। और सिविल, सिविल के ऊपर डिप्लोमा और सिविल डिप्लोमा में सिविल किए हो तो फिर आप अप्लाई कर सकते हो, टोटल दो वैकेंसी है। ओके, उसके बाद हम जाएंगे कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ के ऊपर। ओके, इंपॉर्टेंट चीज़, इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि आपका एज लिमिट 18 से 25 इयर्स होना चाहिए, तभी जाकर आप अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पे लिखा हुआ है, ओके, 18 से 25 ईयर इसका मैक्सिमम एज है, 25 से ऊपर है तो आप अप्लाई नहीं कर सकते हो। और इसका कुछ एज रिलैक्सेशन है, जैसे कि मैं पहले बताया था, ये S C S T category, category से आप बिलोंग करते हो कास्ट से, तो फिर आपका आ, पाँच साल का रिलैक्सेशन है, मतलब 25 ईयर जो है ये आप आपका 30 एज है तभी जाके आप अप्लाई कर सकते हो। पाँच ईयर का रिलैक्सेशन है, आपका एज 30 है तभी भी आप अप्लाई कर सकते हो। और ओबीसी के लिए तीन साल का रिलैक्सेशन है। ओके, यहाँ पे 25 से 3 तो टोटल आपका 28 ईयर है तभी भी आप अप्लाई कर सकते हो। और पीडब्ल्यूडी, ये बहुत बड़ी बात है, पीडब्ल्यूडी 10 साल का ये है रिलैक्सेशन है, मतलब आपका एज 35 ईयर्स है तभी भी आप अप्लाई कर सकते हो। ओके, और, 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 हाँ, और इम्पोर्टेंट चीज़ आ गया यहाँ पे, यहाँ पे इम्पोर्टेंट चीज़ सिलेक्शन मेथोलॉजी। सिलेक्शन मेथोलॉजी तो आपको पता ही होगा, रिटन टेस्ट है और इसका फिजिकल फिटनेस भी चेक किया जाएगा और वाइवा है, उसके बाद आपका सर्टिफिकेट वेरिफिकेशन। ओके, जैसे कि हर जॉब का होता है, यहाँ पे भी वैसा ही है कुछ, आ, इतना हार्ड वर्क भी नहीं है और इतना इजी भी नहीं है, बस एवरेज जो स्टडी के साथ कंटिन्यू होगा वो आराम से इजीली क्वालिफाई कर जाएगा। ओके, और यहाँ पे प्रायोरिटी ऑफ फॉर सिलेक्शन, यहाँ पे एक बड़ी बात है जो मेरे को भी समझ में नहीं आ रहा है कि कंपनी ने क्यों ये डॉक्यूमेंट मांग रहा है। आप जहाँ पे बिलोंग करते हो, मतलब जिस लैंड से बिलोंग करते हो, जहाँ पे आपका रेसिडेंस प्रूफ है, उस वो कंपनी को देना पड़ेगा आपको, मतलब आ, आपका, आप जहाँ पे रहते हो उसका लैंड प्रूफ आपको देना पड़ेगा। ओके, और कंपनी का एक बड़ी बात यह है कि अगर आप कंपनी जहाँ पे है, जिस लोकेशन में है, गंजाम डिस्ट्रिक्ट में, बता दूं कि उड़ीसा में गंजाम डिस्ट्रिक्ट में कंपनी है, और ये कंपनी के सात किलोमीटर के सराउंडिंग में जो जो एरिया आता है, ओके, गांव आता है, विलेज, लाइक यहाँ पे कुछ एग्जांपल्स के लिए गांव का नाम है अर्जीपल्ली, माटी खालो, ठीक है, और यहाँ पे क्या है ये, सॉरी ये वाला कानामना, ठीक है, और टकिरिया बरमपुर, ऐसे कुछ गांव है जिस गांव से आप बिलोंग करते हो। यहाँ पे और एक है बादापुट्टी, ओके, कालियाबली, ये सब गांव से आप बिलोंग करते हो तो फिर आपको ये सब सात किलोमीटर के अंदर ही आता है। तो फिर इस गांव से आप बिलोंग करते हो और फिर दूसरे कुछ गांव है जो सात किलोमीटर के अंदर आता है, उस लोकेशन से बिलोंग करते हो तो फिर आपको कोई डॉक्यूमेंट नहीं देना है, मतलब आपका रेसिडेंट प्रूफ जो लैंड का नहीं देना है, ठीक है। फिर भी मैं आपको यही रिकमेंड करूंगा कि आप आपके साथ सारा डॉक्यूमेंट रेडी रखिए ताकि बाद में कोई प्रॉब्लम ना हो। ओके, और एक बात यहाँ पे दिया है कि आप दूसरे किसी डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हो या फिर दस किलोमीटर के दूर, मतलब आ, दस किलोमीटर के अंदर हो या फिर उससे ज़्यादा हो तो फिर आप अप्लाई कर सकते हो। ऐसे नहीं कि आप सात किलोमीटर के अंदर हो तभी जाके आप अप्लाई कर सकते हो, या फिर गंजाम डिस्ट्रिक्ट से हो तभी अप्लाई कर सकते हो। आप कहीं से भी बिलोंग करते हो कोई दिक्कत नहीं, आप अप्लाई कर सकते हो, बट आप जहाँ पे रहते हो लैंड प्रूफ उससे आपको देना पड़ेगा। ओके, यहाँ पे भी लिखा हुआ है candidates belonging to Ganjam district, okay, documentary proof to be enclosed. Okay, तो फिर नेक्स्ट आता है अदर्स। आप ऐसा नहीं कि ओनली जो मैं ऑलरेडी बता दिया कि गंजाम डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हो तभी अप्लाई कर सकते हो, आप अदर उड़ीसा स्टेट से किसी भी डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हो तभी भी अप्लाई कर सकते हो। आप अदर्स मतलब उड़ीसा के बाहर से भी बिलोंग करते हो तभी भी आप अप्लाई कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, बट आपको लैंड प्रूफ देना पड़ेगा। ओके, नेक्स्ट नेक्स्ट क्या आता है, नेक्स्ट आता है how to apply for apprenticeship. ये सबसे बड़ी बात है, कोई भी जॉब आप अप्लाई करने जाओ सबसे बड़ी बात ये होता है कि हम अप्लाई कैसे करेंगे, राइट। तो यहाँ पे मैं बता दूं, यहाँ पे तो आपको स्पीड पोस्ट ही करना पड़ेगा, मतलब आ, आप डिस्क्रिप्शन में चेक कर सकते हो ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप के लिए वर्ड में है, आप डाउनलोड कर लेना वर्ड को और उससे पूरा डिटेल्स फिलअप करके प्रिंट करवा लेना, आपका passport size colour passport size photo भी लगवा लेना, उसके साथ सारा डॉक्यूमेंट अटैच करना मैं आपको बता दूंगा। ओके, उससे पहले बता दूं कि आप स्पीड स्पीड पोस्ट करने से पहले, आपका डॉक्यूमेंट स्पीड पोस्ट करने से पहले ये दो वेबसाइट है, ओके, ये दो वेबसाइट है जहाँ पे आपको जहाँ पे आपको क्या करना है, रजिस्टर करना है। ओके, ये दो वेबसाइट है, आपको फ्री में कोई दिक्कत नहीं, आपको कोई पैसा नहीं पड़ेगा, बस इस पोर्टल में आपको रजिस्टर करना है। ओके, उस और एक बात और एक बात बता दूं कि अगर आप ग्रेजुएट, ओके, अगर आप ग्रेजुएट और टेक्नीशियन के लिए अप्लाई कर रहे हो, ठीक है, सॉरी मैं चेक कर लेता हूँ, सॉरी आप अगर ट्रेड ट्रेड अप्रेंटिसशिप के लिए अप्लाई कर रहे हो तो फिर आपका रजिस्टर रजिस्ट्रेशन नंबर ये होगा, राइट। जो एप्लीकेशन फॉर्म आप फिलअप करोगे वहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर मांगा है, तो अगर आप ट्रेड एप्लीकेशन के लिए अप्रेंटिसशिप के लिए अप्लाई कर रहे हो तो फिर आपका रजिस्ट्रेशन नंबर ये होगा। अगर आप ग्रेजुएट और टेक्नीशियन अप्रेंटिसशिप के लिए अप्लाई कर रहे हो तो फिर आपका रजिस्ट्रेशन नंबर ये होगा। ओके, ये ध्यान रखना। ओके, और उसके बाद आता है procedure to submit application form. The application should be submitted in the proforma given in this advertisement, uh, preferably uh, type written on A4 size paper. Okay, आपको एक एनवेलप में A4 size paper में प्रिंट आउट निकालना है, उसके बाद फिलअप करना है, उसके बाद एनवेलप में फिलअप करके सॉरी एंटर करके आपको सील करके सेंड स्पीड पोस्ट करना है। ओके, और आपको ऊपर मतलब एनवेलप में ऊपर एप्लीकेशन ये लिखना है, application for engagement of apprentice against notification number I R और I R E L O S double A two thousand twenty one three. Okay, discipline applied for, आप जिस डेजिग्नेशन के लिए अप्लाई कर रहे हो वो वाला यहाँ पे एंटर करना। ओके, ये हो गया कंप्लीट। उसके बाद आता है लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट्स, आप क्या क्या डॉक्यूमेंट सेंड करोगे। ओके, डॉक्यूमेंट में पहले आता है आपका डेट ऑफ बर्थ, मतलब डेट ऑफ बर्थ का आपका जो डेट ऑफ बर्थ आप जिस डेट ऑफ बर्थ का प्रूफ चाहिए, लाइक आप बर्थ सर्टिफिकेट दे सकते हो या फिर टेंथ मार्कशीट भी दे सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। ओके, ये वाला। उसके बाद आता है tenth marksheet. Okay, tenth marksheet. उसके बाद आता है आपका कास्ट सर्टिफिकेट, आप एस सी एस टी या फिर ओ बी सी जिस कास्ट से बिलोंग करते हो उसका सर्टिफिकेट आपको देना पड़ेगा। और उसके बाद आता है इनकम प्रूफ। ओके, आपका इनकम प्रूफ यहाँ पे देना पड़ेगा। और उसके बाद आता है certificate issued by company authority by E W S हाँ, आपको इनकम सर्टिफिकेट देना पड़ेगा। यहाँ पे नेक्स्ट आएगा सेमेस्टर वाइज और ईयर वाइज मार्कशीट, ये तो हर कंपनी मांगता है, आप जो जो क्वालिफिकेशन करके आए हो उसका रिजल्ट, ठीक है। और उसके बाद आता है डॉक्यूमेंट्री प्रूफ, आप टेन किलोमीटर दूरी के अंदर हो या फिर बाहर हो, जो भी हो उसका आपको प्रूफ देना पड़ेगा डिस्टेंस का। और ने, ये नेटिविटी सर्टिफिकेट, ओके। और उसके बाद लास्ट में आता है आधार कार्ड, ओके। और उसके बाद postal address for submitting application, ये रहा पोस्टल एड्रेस, कंपनी का एड्रेस रहा, इस एड्रेस में आपको स्पीड पोस्ट करना है, ओके। और डेट क्या है, 21 अक्टूबर 2021, इस डेट से पहले पहुंच जाना चाहिए आपका एप्लीकेशन। तो अभी टाइम है दोस्त लोग, अप्लाई करो। ओके, ज़्यादा नहीं है, आप, आप अभी आजकल भाई एक दिन दो दिन में पहुंच जाता है, कोई दिक्कत नहीं, आपका एप्लीकेशन ज़रूर पहुंच जाएगा। तो अभी समय बर्बाद मत करो यार, अभी जाके अप्लाई कर लो। और मोड ऑफ सेंडिंग एप्लीकेशंस, ये और कुछ इम्पोर्टेंट चीज़ नहीं है। ओके, ये ख़त्म हुआ। बाकी मैं आपको अभी दिखा देता हूँ कि आपको एप्लीकेशन फॉर्म थोड़ा बहुत दिखा देता हूँ। तो चलिए हम एप्लीकेशन फॉर्म के ऊपर जाते हैं। गाइज मैं फिर से वेबसाइट के ऊपर आ गया, ठीक है, जहाँ से हम छोड़ के गए थे ऑफिशियल नोटिफिकेशन के ऊपर। तो यहाँ पे नीचे देखिए एप्लीकेशन फॉर्म है। ओके, ये आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। मैं इसे डाउनलोड करके रखा हूँ तो इसीलिए यहाँ पे ऐसे आ रहा है। तो आप यहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हो या फिर वीडियो देख के वीडियो के डिस्क्रिप्शन से भी आप डाउनलोड कर सकते हो। यहाँ पे आप, मैं ऑलरेडी डाउनलोड करके रखा हूँ तो बस मैं ओपन कर रहा हूँ। तो यहाँ पे मैं ओपन कर लिया, ठीक है, वर्ड में है ये, तो यहाँ पे आ गया, राइट। यहाँ पे आपको फ़ोटो, फ़ोटो देना है। ओके, ऐसे ऐसे ओपन होगा क्या? हाँ, यहाँ पे आपको फ़ोटो लगाना है राइट साइड में। और यहाँ पे आप देख सकते हो पोर्टल रजिस्ट्रेशन नंबर, मैंने बताया था कि जिस डेजिग्नेशन के लिए आप अप्लाई कर रहे हो उसका रजिस्ट्रेशन नंबर बताया था मैंने। और Aadhaar number full in sorry name in full, father's name, mother's name, nationality, ये डिटेल्स आपको इजीली पता चल जाएगा। और ये लास्ट में आप यहाँ पे जो मेल आईडी और मोबाइल नंबर देंगे, यहाँ पे याद रखना कि ये आपका गलत मोबाइल नंबर गलत मेल मत देना। जो मेल आईडी मोबाइल नंबर आप हमेशा यूज करते हो वही देना। ओके, और उसके बाद आता है एग्जामिनेशन पास्ट और नेम इंस्टीट्यूट। आप जो जो क्वालिफिकेशन जिस जिस इंस्टीट्यूट से किए हो, स्कूल से किए हो, कॉलेज से किए हो, वो यहाँ पे ईयर ऑफ पासिंग पूरा डिटेल्स मार्क परसेंटेज के साथ फिलअप कर देना है, ठीक है। और उसके बाद आपको एनवलप में एंटर करके स्पीड पोस्ट करना है, राइट। ये वीडियो यहीं पे ख़त्म हो रहा है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो फिर प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और दोस्त, दोस्तों के साथ थोड़ा शेयर करें। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तो बाय बाय।